एक युग्म समांतर होता है। बस इतने से ही सब कुछ नहीं होता, इसके और भी ढेर सारे प्रगुण हैं, वो मैं बताऊंगा, ध्यान से देखना। कह रहा कि सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होता है, इसकी ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है, मतलब इतना होना चाहिए। इसके अलावा अगर उसमें और भी कुछ चीज़ें हैं तो ख़राब नहीं जाएंगी। जैसे आपको खाने में क्या चाहिए, एक इंसान को नॉर्मली ज़िंदा रहने के लिए भोजन चाहिए, मतलब दाल चावल रोटी, अगर सिंपल सा खाना मिले तब भी आदमी आदमी क्या रहेगा, ज़िंदा रहेगा, मतलब मरेगा नहीं वो। लेकिन अगर उसे पूड़ी पकवान पनीर मक्खन मलाई मिलेगा तब भी उसको गड़बड़ नहीं करेगा, वो और अच्छा होगा ना। तो बस यही जान लो, इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होना चाहिए, यानी जो ये चार भुजा होती हैं इनमें से कोई भी दो भुजा समांतर होनी चाहिए, लेकिन वो आमने सामने ही होनी चाहिए। यानी अगर ये भुजा है एक पहली तो दूसरी ये क्या होगी, ये समांतर होंगी एक दूसरे के। समांतर मीन्स होता है पैरेलल, इनको आगे चाहे जितना बढ़ाओ कभी एक दूसरे को काटेंगी नहीं, ये ऐसे चली जाएंगी, ये लंदन तक चली जाएंगी, लेकिन ये कभी एक दूसरे के ऊपर नहीं चढ़ेंगी, मतलब एक दूसरे को प्रतिच्छेदित नहीं करेंगी ऐसे, समझ रहे हो ना। लेकिन जो दूसरा साइड है वो समांतर हो या ना हो, अब ऐसे नहीं कह सकते हो कि हाँ दूसरा साइड समांतर नहीं होना चाहिए, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। अगर नहीं होगा तो फिर वो और भी कुछ बन सकता है, समझ रहे हो ना। बात हम किसकी कर रहे हैं यहाँ पर, समलंब चतुर्भुज की ना। अगर ये साइड दूसरी वाली जो बचती है, जैसे मान लो इसका नामकरण मैं कर देता हूँ बच्चा ए बी सी डी, ध्यान से देखो, भागना नहीं क्लास छोड़ के, मैं बार बार बोल रहा हूँ। ए बी सी डी, इनकी जो भुजा है ए सी और ये बी डी, ये क्या है, ये समांतर नहीं है। क्यों? क्योंकि ये देखो जैसे है, अगर इनको आगे आप बढ़ाओगे, ऐसे आगे बढ़ाओगे, अगर इनको दोनों को आगे बढ़ाओगे तो जाके एक दूसरे को काट देंगे, ये इंटरसेक्ट करेंगी ना, प्रतिच्छेदित कर दी ना, मतलब यहाँ पे जाके एक में मिल गई। लेकिन अगर इन लाइनों को आप देखो ए बी और सी डी को, तो आगे कभी नहीं काटेंगी, समझ गए ना। ये क्या है, ये ओरिजिनल का क्या है, समलंब चतुर्भुज है। समलंब, देखो सम और लंब दोनों चीज बात निकल के आ रही ना, ये तो आप समझ लिए। लेकिन कुछ लोग कहेंगे क्या है ये ऐसे ही समलंब होता है, ऐसे भी हो सकता है। इनको आगे बढ़ाओगे तो ये एक दूसरे को जाके एक पे मिल जाएंगी, और इनको आप इधर आगे बढ़ा लो, इनको इधर बढ़ा लो, ये कभी भी एक दूसरे को काटेंगी नहीं, चाहे जहाँ तक ले जाओ। <clears throat> तो आप यही समझ गए कि भैया एक भुजा समांतर होनी चाहिए, दूसरे की काटनी चाहिए। नहीं, एक समांतर होनी चाहिए ये जरूरी है, लेकिन दूसरी भुजा एक दूसरे को काटे ये जरूरी नहीं है। ठीक है, देखो समझो अब, आप समझो कैसे। जैसे आपने देखा वर्ग, वर्ग देखा ना आपने, आपने देखा है क्या, आ, वर्ग को क्या बोलते हैं, स्क्वायर इंग्लिश में। आपने आयत देखा है जिसको इंग्लिश में रेक्टेंगल बोलते हैं। तो ये भी एक प्रकार का समलंब चतुर्भुज है। अब कहोगे फिर जो बनाए थे वो क्या था, वो भी समलंब था, वो ओरिजिनल का समलंब था, मतलब वो सिर्फ और सिर्फ समलंब था, बाकी और कुछ नहीं था। लेकिन अब देखो बच्चा जैसे मैंने एक वर्ग बना दिया, हाँ, ये भी क्या है, एक समलंब चतुर्भुज है। समलंब क्यों है? क्योंकि देखो इसकी जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि इसमें से कह रहा है कि भुजाओं का एक युग्म समांतर होना चाहिए, हम दूसरी भुजा देखेंगे ही नहीं। हमने ले लिया, मान लो कि हमारा ये, अगर ऐसे मैंने नाम लिखा है तो हमने ले लिया कि ए डी समांतर है बी सी के, समांतर का मतलब पैरेलल है, इनको आगे ऐसे बढ़ाओगे तो ये कभी एक दूसरे को नहीं काटेंगी, ठीक है, इधर बढ़ा लो तब भी नहीं काटेंगी, बस हो गया। समलंब का इतनी ज़रूरत थी, हो गई। जैसे हमको एक गिलास पानी की ज़रूरत है तो हम क्या करेंगे, जहाँ पानी रखा रहेगा एक ही गिलास निकालेंगे ना, ऐसा तो नहीं कि पूरा बल्टा मुंह में लगा के पी जाएंगे, सब तो नहीं पी पाएंगे ना, तो बस ऐसे समझ लो। बाकी इसकी और प्रॉपर्टी है क्या भैया, ये खुद ही एक क्या है, वर्ग है, स्क्वायर है, स्क्वायर की अपनी प्रॉपर्टी होती है ना, इसमें और सारी भुजाएं समांतर हैं, बराबर भी हैं, ठीक है। तो इससे आपको क्या समझ में आया, एक चीज़ समझो, इसी तरह से जो आयत होता है वो भी क्या है, एक समलंब चतुर्भुज है। देखो समलंब क्यों है, क्योंकि इसमें भी सम्मुख भुजाओं का युग्म समांतर है, सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होना जरूरी है। तो ये मान लो कोई भी है, हम मान लिए ये समांतर है, हाँ समांतर तो ये भी है, लेकिन हमने एक माना बस। तो इससे निष्कर्ष निकलता है, वो चीज़ आप लिखो, मैं यहाँ पे लिखवा देता हूँ। निष्कर्ष इसके बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कहीं कहीं आपसे पूछ लिया जाता है कि क्या एक वर्ग एक समांतर चतुर्भुज हो सकता है। अब देखिए इनकी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है वो ये है कि सभी प्रकार के स्क्वायर यानी कि वर्ग ये भी सम समलंब चतुर्भुज होते हैं, सभी प्रकार के आयत भी समलंब चतुर्भुज होते हैं और सभी प्रकार के समांतर चतुर्भुज भी समलंब चतुर्भुज होते हैं। आप कहोगे ये समांतर चतुर्भुज क्या है? भैया समांतर चतुर्भुज वो होता है जिसकी सम्मुख भुजाएं आपस में समांतर होती हैं, ठीक है। सम्मुख भुजाएं आपस में क्या होती हैं, पैरेलल होती हैं। जैसे देखो अगर मैं इसको एक ऐसा एग्जाम्पल यहाँ पे आपके लिए बना के दिखा दूँ समांतर चतुर्भुज का, तो इसमें क्या होता है ना यार, इसमें सम्मुख भुजाएं क्या होती हैं, ये पैरेलल होती हैं एक दूसरे के। जैसे देखो ये, ठीक है, अगर इनके नाम हम लिख दें ए बी सी डी, तो इसमें जो बी डी है ना, इसको ऐसे नीचे बढ़ाओ या ऊपर बढ़ाओ, और ए सी ऊपर बढ़ाओ या नीचे बढ़ाओ, कभी भी एक दूसरे को काटेंगी नहीं। यानी इनकी जो भुजाएं हैं ये सी डी ए बी के समांतर है और ये बी डी ए सी के समांतर है। ये होनी चाहिए, इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है किसके लिए, समांतर के लिए। जबकि समलंब के लिए सिर्फ एक ही भुजा समांतर हो तो समलंब हो जाता है। बात समझ में आई ना? तो आप कह सकते हो कि जो भी समांतर चतुर्भुज होता है किसी भी प्रकार का है वो समलंब होगा। उसी तरह से आप वर्ग, आयत और ये सम चतुर्भुज, अभी इसके बारे में तो नहीं पढ़े हो। सम चतुर्भुज भी क्या होता है, एक प्रकार का समलंब चतुर्भुज होता है, क्योंकि उसकी प्रॉपर्टी उसके अंदर पाई जाती है। जैसे देखो आ, कुछ फिगर यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं, आ, कौन सा है सम चतुर्भुज का। तो देखो इधर साइड में आ, सम चतुर्भुज ऐसे जान लो कि जैसे अब सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वर्ग, ठीक है। समचतुर्भुज, इसको इंग्लिश में रम्बस बोलते हैं ना। देखो क्या होता है ये, इसकी चारों साइड इक्वल होना जरूरी है, ये इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि इसके आल साइड आपस में इक्वल होनी चाहिए, ठीक है भैया। अगर आल साइड इक्वल होंगी तो ऐसे ही कुछ होंगी ना। और अगर इस तरह का कोई चतुर्भुज बनाएंगे आप तो वो उनकी भुजाएं आपस में समांतर भी होंगी, ऐसा तो नहीं कि नहीं होंगी ना, समांतर तो होंगी, कम से कम एक भुजा तो सम्मुख भुजा समांतर होगी कि नहीं होगी, होगी ना। करके देखो, ये ऐसे बन सकता है, ये अगर बराबर की बात बोलें चार ही भुजा है तो ऐसे भी बन सकता है, कैसे, ऐसे भी बन सकता है। अब बताओ, लेकिन यहाँ से आप लोगों को अगर कोई डाउट है तो बताओ, मैं आपको थोड़ा क्लियर कर देता हूँ।
अच्छा वर्ग।
देखिए सब कुछ इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आ, सब ठीक है। जैसे कि लास्ट वाला मैं आपको बता रहा हूँ, समचतुर्भुज। समचतुर्भुज भी समलंब होता है, हर पर जो भी किसी भी प्रकार का समचतुर्भुज अगर है तो वो समलंब होगा। देखो कैसे, एक तो आप समचतुर्भुज ऐसे बना सकते हो जो कि वर्ग होता है, इसे आप सभी जानते हो। समचतुर्भुज का मतलब होता है कि चारों साइड इक्वल होनी चाहिए बस। अब ओनली इक्वल की रिक्वायरमेंट है उसमें, बाकी और कोई कंडीशन नहीं है समचतुर्भुज के लिए। तो समचतुर्भुज ऐसे भी बन सकता भैया, बन सकता ना, इसमें साइड तो इक्वल होंगी चारों। इसकी क्या रिक्वायरमेंट है समलंब की? ये कहता है कि सम्मुख भुजाएं समांतर हो बस, कोई भी एक युग्म समांतर हो, मतलब अगर ये समांतर है और सॉरी ये और ये समांतर हो, या फिर ये और ये समांतर हो, ठीक है। तो अगर काइट की तरह, सॉरी काइट नहीं, काइट जो है वो समलंब नहीं हो सकती है, या हो सकती है, आप लोग कमेंट करके बताना। देखो हाँ, काइट वैसे समलंब तो हो सकती है लेकिन समचतुर्भुज नहीं हो सकती है, क्योंकि काइट में नीचे वाला पार्ट बड़ा होता है, ऊपर वाला छोटा होता है ना। देखो ये भी समांतर है आपस में, इनको चाहो तो ऐसे निकालोगे आगे बढ़ाओगे तो कभी एक दूसरे को काटेंगे नहीं, ये पैरेलल है आपस में, है ना, पैरेलल है ना बच्चा, ऐसे निकाल तो कभी नहीं काटेंगे एक दूसरे को। तो ये क्या है, ये समलंब चतुर्भुज था जो कि आपने सीख लिया, इनकी सारी प्रॉपर्टी आपने पढ़ लिया है ना। चलिए अगला देखते हैं, पूरा एंड तक क्लास देखना। नए छात्र चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में भी शेयर करना नहीं भूलना।